हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR Study में। दोस्तों, भारतीय राज्य व्यवस्था की जो सीरीज चल रही है उसका एक और नया पार्ट लेकर हम लोग आज के वीडियो में आए हैं, भारतीय राजव्यवस्था पार्ट 10। ये दसवां भाग है दोस्तों इसका। इसके पहले इसके नौ भाग आ चुके हैं भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित क्वेश्चंस के, जिसमें कि संविधान सभा और संविधान के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं वो सारे जिस पर डिस्कशन किया जा रहा है। दोस्तों, अगर आपने उनको ना देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा है, भारतीय राज्य व्यवस्था प्लेलिस्ट करके आप वहां से उन वीडियो को आराम से देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें प्रतिष्ठापित होता है? तो दोस्तों, भारत के संविधान में ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके अंतर्गत एक वाक्य आता है कि जिसमें कल्याणकारी राज्य का जो आ, की उद्घोषणा की गई है दोस्तों, ठीक है, कल्याणकारी राज्य। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, जो भाग चार में उनको बताया गया है, रखा गया है, अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन के बीच में, ठीक है। तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं ये तय करते हैं कि जो भारत का शासन है वो कल्याणकारी राज्य के आदर्श के ऊपर काम करेगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्यायालय ने किस अनुच्छेद को निदेशक तत्वों की श्रेणी में रखा है? दोस्तों, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने बात की कि जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं ये भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेके अनुच्छेद इक्यावन के बीच में है दोस्तों, ठीक है। लेकिन कुछ अनुच्छेद ऐसे हैं जो भाग चार के अंतर्गत नहीं आते हैं, लेकिन जो हमारे देश के न्यायालय हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वो हाई कोर्ट हो, उन्होंने उन अनुच्छेदों के अंतर्गत जो वाक्य कहे गए हैं उनको निदेशक तत्वों की श्रेणी में स्थान दिया है दोस्तों, ठीक है। यानी उनको निदेशक तत्व ही माना गया है या उसी के बराबर उनकी तुलना की जाती है। तो वो कौन से अनुच्छेद हैं दोस्तों, ये देख लेते हैं अपने ऑप्शंस की तरफ। तो अनुच्छेद तीन सौ पैंतीस, अनुच्छेद तीन सौ पचास का और अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, इन सभी में इन सभी अनुच्छेदों को निदेशक तत्वों की श्रेणी में रखा है भारतीय न्यायालयों ने, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से याद रखिएगा कि तीन अनुच्छेद ऐसे हैं भारतीय संविधान में जो नीति निदेशक नीति निदेशक तत्वों की श्रेणी में रखे गए हैं, जबकि वो भाग चार जिसमें कि नीति निदेशक नीति निदेशक तत्वों को बताया गया है उसमें नहीं रखे गए आते हैं, ठीक है। तो कौन कौन से अनुच्छेद? अनुच्छेद तीन सौ पैंतीस, अनुच्छेद तीन सौ पचास का और अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? दोस्तों, जो अपने देश भारत का जो शासन चलता है उसके लिए आधारभूत किसको माना गया है, यानी जिस भारत के देश के शासन के लिए जो नींव है वो किसे माना गया है दोस्तों? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, राज्य के नीति निदेशक तत्व जो हैं वो देश के शासन के लिए आधारभूत माने गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया था? तो दोस्तों, भारत में सबसे पहले लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया था? ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है 1926 ईस्वी में। <clears throat> 1919 के भारत शासन अधिनियम के तहत के अंतर्गत 1924 में सबसे पहले ली कमीशन की स्थापना की गई थी दोस्तों, ठीक है। उस ली कमीशन जो है 1924 में स्थापित किया गया, उसकी संस्तुतियों के आधार पर ही 1926 में लोक सेवा आयोग के गठन को मंजूरी दी गई थी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस अनुच्छेद के अनुसार दो या दो से अधिक राज्य एक संयुक्त लोक सेवा आयोग रख सकते हैं? तो दोस्तों, ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जिसमें ये वर्णन किया गया है कि दो या दो से अधिक राज्य मिलकर एक अकेला राज्य सेवा आयोग या लोक सेवा आयोग रख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 315, ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अनुच्छेद 315 में लोक सेवा आयोग जो है, चाहे वो संघ लोक सेवा आयोग हो या राज्य लोक सेवा आयोग हो, इसके निर्माण और इसके गठन के बारे में उसमें उल्लेख किया गया है। उसी के अंतर्गत ये कहा गया है कि दो या दो से अधिक राज्य एक संयुक्त लोक सेवा आयोग रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग जो है उसके सदस्यों की संख्या नौ से लेकर ग्यारह तक हो सकती है अध्यक्ष के अलावा, ठीक है। तो प्रेजेंट टाइम पर संघ लोक सेवा आयोग जो है उसके सदस्यों की संख्या है दस। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हो चाहे वो सदस्य हो उसके, उनका कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो वो होता है दोस्तों। इसका सही आंसर है option number two. Option number two में कह रहा है कि छह वर्ष यानी संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष हैं या सदस्य हैं इनको राष्ट्रपति जो है वो छह वर्ष के लिए नियुक्त करता है। लेकिन छह वर्ष का कार्यकाल पूरा होने से पहले यदि किसी सदस्य या अध्यक्ष की आयु पैंसठ वर्ष हो जाती है तो वो वहीं से सेवानिवृत्त हो जाता है, भले ही उसके छह वर्ष पूरे हुए हों या ना हुए हों। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर चार, अरविंद सक्सेना। अरविंद सक्सेना जो है वो प्रेजेंट टाइम पर संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं, ये आपको याद होना चाहिए। ये क्वेश्चन आपका IndianPolity से भी बनता है, ठीक है, और करेंट अफेयर्स में भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? अभी तक हम लोग बात कर रहे थे संघ लोक सेवा आयोग के, के बारे में, अब यहाँ पे कह रहा है राज्य लोक सेवा आयोग। तो दोस्तों राज्य लोक सेवा आयोग का जो अध्यक्ष होता है और जो उसमें सदस्य होते हैं, इनकी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। लेकिन एक फैक्ट और है कि राज्यपाल इनकी नियुक्ति तो करता है, लेकिन इन्हें हटाने का अधिकार इसके पास नहीं है। यानी अगर ये इनके ऊपर कोई आरोप लगता है राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों के ऊपर, तो राज्यपाल के पास ये शक्ति नहीं है कि वो उनको पद से हटा सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो दोस्तों राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व तथा सदस्यों का कार्यकाल होता है छह वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, यानी राज्यपाल जो है वो राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को और सदस्यों को छह वर्ष के कार्यकाल के लिए नियुक्त करता है। लेकिन अगर इसी बीच में इनकी आयु बासठ वर्ष की हो जाती है तो ये सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ठीक है। जैसा कि उसमें संघ लोक सेवा आयोग में हम लोगों ने बात की थी कि पैंसठ वर्ष की आयु, तो ये दोनों आपको ध्यान रखने हैं। कार्यकाल छह वर्ष का होता है, लेकिन आयु में डिफरेंस है कि राज्य लोक सेवा आयोग का जो सेवानिवृत्ति है वो बासठ वर्ष की आयु में होती है और संघ लोक सेवा आयोग की सेवानिवृत्ति पैंसठ वर्ष की आयु में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों को सेवानिवृत्ति से पहले कौन हटा सकता है? तो दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने बात की थी कि राज्य लोक सेवा आयोग जो है उसके अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन इन्हें पद से हटाने का अधिकार उसके पास नहीं होता है। तो यहीं पे क्वेश्चन पूछ रहा है वो कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों को सेवानिवृत्ति से पहले यदि कोई आरोप लगता है तो उसे कौन हटा सकता है? तो दोस्तों इसका अधिकार होता है राष्ट्रपति के पास। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। संविधान के अनुच्छेद 317 के तहत दोस्तों राष्ट्रपति को ये शक्ति प्राप्त है कि वो राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों को अपने पद से हटा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है तीन। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। तीन प्रकार के आपातकाल की का प्रावधान किया गया है भारतीय संविधान में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में आपातकाल निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों, अभी हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था कि भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकालों की व्यवस्था की गई है उनसे निपटने की। तो अब यहाँ क्वेश्चन कह रहा है कि कौन से आपातकाल हैं वो? तो राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात, ये तीनों आपात जो हैं आपातकाल के अंतर्गत आते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय आपात का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय आपात का जो वर्णन है या उसके प्रावधान जो किए गए हैं वो किए गए हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन में, आर्टिकल 352 के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। ठीक है, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात जो है उसकी घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति शासन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा कि राष्ट्र आपातकाल कौन कौन से होते हैं, राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात। तो उसी में से एक है राष्ट्रपति शासन। इसका प्रावधान किया गया है आर्टिकल 356 में, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। दोस्तों, राष्ट्रपति शासन होता क्या है? राष्ट्रपति शासन जो है, जब राज्यों में, जो भारत के अंतर्गत आने वाले राज्य हैं, उसमें जब कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि जो राज्य सरकार है उससे निपटने में अक्षम होती है, ठीक है, तो राज्यपाल जो होता है उस राज्य का, वो राष्ट्रपति से अनुरोध करता है, उसको कहता है कि अब जो है राज्य सरकार कार्य करने के लिए अक्षम है, तो आप राष्ट्रपति शासन लागू कर दें। उस कंडीशन में जो राज्यपाल होता है उस राज्य का, वो राष्ट्रपति के तरफ से उस राज्य का शासन संभालता है दोस्तों, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, आर्टिकल 356 में राष्ट्रपति शासन का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा किस स्थिति में की जाती है? तो दोस्तों, राष्ट्रपति जो है राष्ट्रीय आपात की घोषणा करता है कि इस देश में राष्ट्रीय आपात की स्थिति है कि नहीं है। तो वो किन कंडीशंस, कौन सी कंडीशंस होती हैं? तो उसमें से कुछ कंडीशंस क्या क्या हैं? अगर युद्ध हो जाए, ठीक है, किसी के साथ, तो किसी देश, अन्य देश के साथ युद्ध होता है तो वही राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर है। बाह्य आक्रमण, अगर किसी देश ने हमारे देश पर आक्रमण कर दिया है तो भी राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है राष्ट्रपति। और सशस्त्र विद्रोह, यानी अगर देश के अंदर ही सशस्त्र विद्रोह हो जाए तो उस कंडीशन में भी राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात की घोषणा की जा सकती है। तो इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनुच्छेद 356 का प्रयोग सर्वप्रथम किस राज्य में किया गया था? तो दोस्तों, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन यानी राष्ट्रपति शासन लगाया गया था सबसे पहले किस राज्य में? पंजाब में। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पंजाब में उन्नीस सौ इक्यावन में ही दोस्तों राष्ट्रपति शासन लगाया गया था, यानी अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया गया? पंजाब में उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
भारत में कितनी बार वित्तीय आपातकाल लागू किया गया है? तो दोस्तों, भारत में अभी तक एक भी बार वित्तीय आपातकाल की स्थिति पैदा नहीं हुई है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, शून्य, यानी ज़ीरो बार। एक भी बार वित्तीय आपातकाल भारत में लागू नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वित्तीय आपातकाल का उपबंध किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों, वित्तीय आपातकाल का उपबंध है अनुच्छेद 360 में। आर्टिकल 360 जो है उसके अंतर्गत वित्तीय आपातकाल के लिए जो प्रावधान किए गए हैं वो सारे इसी के अंतर्गत हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और उसको शेयर कीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो फ्रेंड्स तो उसको सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you friends.